लॉन आपको बताने माला हूं कि रिस्क रिवार्ड रिशो का क्या इंपॉर्टन्स होता है और यह क्यू जरूरी होता है किसी भी ट्रेडर के लिए जिसको प्रॉफीटेबल रहना है लॉंग डम के लिए तो मैं आपको एक्जाम्पल दुआता हूं शौर्ट मैं आपको यह क इसे के भी successful नहीं हो सकते वो बीच में कभी losses लेगा कभी profit होगा कभी बड़े profit होंगे कभी छोटे loss होंगे इस तरह से trading काम करती है तो आपको बस यह द्यान रखना है कि जबी भी आपको यह trade लेते हो तो आपको minimum risk to reward ratio रखना है 1 is to 2 इससे आप बहुत ज्यादा profitable रहोगे क्य trade में से 5 बार भी अगर right होते हो तो आपको फिर भी आप profitable रहोगे अगर 50% win rate आपका है तो कैसे मैं आपको बता दाओ for example कोई चीज आपने अगर आपने 10 रुपे का आपका target है और 5 रुपे का आपका stop loss है जैसे कि मैं example दिता हूं 100 रुपीज में आपने कोई चीज बाय किये 110 आपका target है और 95 आपका stop loss है ओके इसी तरह से अगर आप काम करोगे तो आपका risk reward क्या हो गया जब आप लूज करोगे तो 5 रुपीज लूज करोगे और जब आप विन करोगे लाइक आपका trade successful होगा तो minimum आपको 10 रुपीज लेना है या इससे ज्यादा तो यह risk reward जब आप follow करते हो अगर आप calculate करोगे तो long term में आप हमेशा profitable ही रहोगे तो इसलिए risk to reward रिशो जो होता है जितना आप risk ले रहे हो उसका double हमेशा आपको reward लेना चाहिए यह आपको एक simple rule है उसको follow करना चाहिए तो ऐसा क्यों करना चाहिए यह मैंने आपको बताया है कि जितने भी successful profitable trader है ऐसा नहीं कि वो लोग हमेशा पैसा कमाते है इसलिए जबकि उनका risk reward ratio जो होता है वो इसी तरह से ज eight times आप right होते हो तब आपको one is to one लेना चाहिए अगर आपको आपकी win rate पर बरोसा है तो तभी अगर आप beginner हो या कोई like आप general trading करते हो और आपको आपके right निकलते है signals अच्छे अच्छा analyst करते हो फिर भी आपको minimum one is to two लेना है क्योंकि यह जो एक system बनाया हुए one is to two के अगर आपके trade सही निकलते हैं फिर भी आप profitable रहोगे like मैं आपको और एक example दे देता हूं अगर आप 5 रुपे लूज कर रहे हो तो आपको 10 रुपे कमाना है हर बार आप 5 रुपे लूज करोगे 10 रुपे कमाऊँगे 5 रुपे लूज करोगे 10 रुपे कमाऊँगे यह जा रहे तो कितने रुपे जा रहे 10 रुपे और मिले तो कितने मिले आपको 20 रुपे मिल रहे तो इसी तरह से यह काम करता है है ना तो यही इसके पीछे का logic है basic short concept है शौट में मैंने आपको बता दिया है कि किस तरह से ये काम करता है और बाकी तो आपको learning वीडियो मेरे चैनल पर मिलती होगी आजकल थोड़ी short वीडियो बना रहा हूँ पिछले दो-तीन दिनों से क्योंकि मेरे और भी काम चल रहा है मेरे खुद के trading भी होती है और ये जो आपको दिख रहे होंगे इनके ओपर भी मैंने वीडियो बना लिये entry, exit आपको किस तरह से करनी है ओकी गाइस, thank you so much for watching this video short video है लेकिन आप बाकी की learning वीडियो मेरे देख सकते हो किस टाइब के मैं बनाता हूँ thank you so much guys और इस वीडियो को like, share and subscribe कर देना thank you